और अब दिली की मुख्यमंत्री आतिशी के आश्याने के बात होगी जिससे लेकर कई दिनों से सियासत हो रही है दिली की मुख्यमंत्री आतिशी को लेकर छिड़ा बंगला विवाद आखिरकार थम किया है P.W.G. ने C.M. आतिशी को अप्चारिक रूप से 6 फ्लैक स्टाफ रोट का बंगला अवंटित कर दिया है ये वही बंगला है जिसमे पूरों सेम अर्विन केजडिवाल रहा करते थे आतिशी आज अपने नए बंगले का पुजेशन ले सकती है दिले की C.M. आतिशी के बंगले को लेकर क्या विवाद हुआ उसके पूरी टाइम लाइन समझेए अर्विन केजडिवाल ने 4 अक्टूबर को C.M. बंगला खाली कर दिया था तब तस्वीरों में सुनिता केजडिवाल C.M. हाउस के कैम्प आफिस के सक्षन आफिसर को बंगले की चाबी सौंपते हुई नजर आ रही थी आतिशी इस बंगले में रहने के लिए 6 अक्टूबर को पहुँची थी तो आतिशी अर्विन केजडिवाल की कुरसी पर बैठने के लिए तयार तो नहीं थी वो दो दिन के अंदर C.M. हाउस में शिफ्ट भी हो गई लेकिन उसके बाद जो कुछ हुआ उसके उन्होंने कलपना भी नहीं की थी P.W.जी ने आतिशी को बंगला खाली करने का नोटिस चारी कर दिया और उसके बाद C.M. हाउस को सील कर दिया लेकिन अब P.W.जी ने वही बंगला आतिशी को आवंटित कर दिया है दरसल जब अर्विन केजडिवाल ने बंगला खाली किया था तो P.W.जी को उसकी चाबी नहीं सौपी गई थी हैंजोबर की प्रक्रिया और समान की जाच नहीं हुई थी यानि कि ये बंगला आपचारिक तोर पर आतिशी को आवंटित नहीं किया गया था लेकिन अब सारी प्रक्रिया करने के बाद P.W.जी ने बंगला आतिशी को आवंटित कर दिया है